क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel study for civil services के आज के यह है पार्ट नंबर पच्चीस, किसका? Industrial relation and labour laws का। ठीक, हम लोग पार्टनरशिप एक्ट उन्नीस सौ बत्तीस देख रहे हैं, उसमें क्या क्या रोल्स होते हैं पार्टनर्स के वो जानेंगे। ठीक, चलते हैं आगे। देखिए, आगे बढ़ने से पहले आप लोग के लिए एक जो छोटा सा रिमाइंडर है कि EPFO का दो हज़ार बीस का कंप्लीट Paid ग्रुप चल रहा है हमारा, जिसमें कि टेस्ट सीरीज, स्टडी मटेरियल और साथ ही साथ डेडिकेटेड डिस्कशन ग्रुप होता है, इसमें कि आप लोग कभी भी क्वेश्चन चाहे जो भी जैसा भी डाउट्स हो सब कुछ दिया था। पर्सनल गाइडेंस यहाँ पे की जाती है आप लोग के टेस्ट सीरीज में किस तरीके से आपकी प्रोग्रेस हो रही है उस सबसे रिलेटेड। ठीक, टेस्ट सीरीज में आपके देखिए फुल लेंथ टेस्ट भी होते हैं, सेक्शनल टेस्ट भी होते हैं, साथ ही साथ हर वीक में भी टेस्ट होते हैं। तो उस पर आप लोग जो है वीकली वाले टेस्ट से क्या होता है कि ज़्यादातर इंप्रूवमेंट कर सकते हो। ठीक, साथ ही upsc का भी दो हज़ार इक्कीस का हमारा कंप्लीट Paid ग्रुप चल रहा है। डिस्कशन ग्रुप में जो है कंटिन्यूस हैंड होल्डिंग एक्सरसाइज होती है, कोई भी डाउट पूछे, कितने भी डाउट पूछे, सब आपको वहाँ पे पर्सनली वन टू वन समझाया जाता है। ठीक, अगर आप लोग एडमिशन लेना है तो eight five six four double eight zero five three zero nine six nine six zero double six zero eight nine पे कॉल करके आप लोग एडमिशन ले सकते हैं। चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, पार्ट नंबर चौबीस में हमने ये जो है आपका कि टाइप्स ऑफ पार्टनर्स देख लिए थे, ठीक है ना, कि स्लीपिंग पार्टनर या फिर डॉर्मेंट या फिर सुप्त पार्टनर क्या होता है, नॉमिनल, नाम मात्र, केवल लाभ में भागीदार, माइनर, पार्टनर बाय एस्टॉपल, ये सबको देख लिया था। आज हम लोग देखेंगे कि कि किस तरीके से रिलेशन होता है आपका पार्टनर का with each other, with one another. ठीक, एक दूसरे के साथ भागीदारों का क्या संबंध होता है। तो देखिए, इसमें ये सिंपल सी बात है, ये बता रहा है all the partners have a right to create their own terms and condition. मतलब पार्टनरशिप आप कर रहे हो, जैसे कि अपना मान लीजिए ए और बी की भी पार्टनरशिप हो रही है, तो क्या टर्म्स होंगे, क्या चीज़ें, मतलब किस तरीके से काम करेंगे, किसकी क्या जिम्मेदारी होगी, प्रॉफिट को किस तरीके से बांटा जाएगा, ये सब कुछ आप साझेदारी विलेख यानी कि पार्टनरशिप डीड में लिखवा सकते हो। ठीक, और उसी हिसाब से जो है पार्टनरशिप आगे चलेगी, कैसे आप बिजनेस चलाओगे, कैसे कैसे होगा, ये सारी चीज़ें हैं। इंडियन पार्टनरशिप एक्ट जो है वो इस चीज़ का प्रावधान देता है कि आप गवर्न कर सकते हो रिलेशन ऑफ पार्टनर्स, कि किस तरीके से उनका रिलेशन मतलब पार्टनर्स का रहेगा आपस में, और ये प्रावधान जो है वो एप्लीकेबल होंगे in case there is no need. ठीक, अगर जो इंडियन पार्टनरशिप एक्ट में कई सारे प्रावधान दे रखे हैं, मान लीजिए आपने डीड ना भी बनवाई, ठीक, पार्टनरशिप डीड वाली, तो जो इस एक्ट के अंतर्गत, कानून के अंतर्गत जो दिए गए प्रावधान वो लागू हो जाएंगे। समझ में आई बात? अब अच्छा, इसमें कई सारे राइट्स होते हैं पार्टनर्स के, जिसको जो है कई सारे अधिकार हैं, ठीक है, उनको नीचे बताया गया, वो जान लेते हैं। देखिए यहाँ पे क्या है कि right to determine the relationship by contract, section ग्यारह में दिया गया है, किसमें? इंडियन पार्टनरशिप एक्ट नाइनटीन थर्टी two के अंतर्गत।
इसमें ये कह रहा है कि अनुबंध यानी कि कॉन्ट्रैक्ट द्वारा संबंध निर्धारित करने का अधिकार, ठीक। इसमें कहता है कि साझेदारी विलेख यानी कि पार्टनरशिप डीड साझेदारी के सामान्य प्रशासन, ठीक, को निर्धारित करता है, जैसे कि लाभ का कैसे, लाभ की कैसे शेयरिंग करी जाएगी, साझाकरण किया जाएगा, अनुपात क्या होगा। मान लीजिए ए और बी हैं तो मान लीजिए बी ने जो है साठ परसेंट पैसा लगाया है, ए ने फोर्टी परसेंट पैसा लगाया है, तो फोर्टी क्या इसी रेशियो में होना चाहिए कि बराबर होना चाहिए या जैसे भी होना चाहिए, वो सब कुछ इस डीड में आप लिखवा सकते हो। कौन क्या काम करेगा, साझेदारी में भागीदारों के अधिकार और कर्तव्य क्या होंगे, यानी कि राइट्स और ड्यूटीज़ क्या होंगी, ये सारी चीज़ें, ये चीज़ आप बता सकते हो, ये उनका अधिकार है बताने का, ठीक, सेक्शन ग्यारह के अंतर्गत, ठीक। और सच ए डीड, जो भी डीड बनेगी, विलेख बनेगा, can be, वो उसमें एक्सप्रेसिवली भी लिखा जा सकता है कि भैया हाँ ये देखो ये लिखा हुआ है, हम बता देंगे कि ये देखिए हमने बिल्कुल सही स्पष्ट तरीके से बता दिया है। और बाई नेसेसरी इम्प्लीकेशन, मान लीजिए कुछ कभी ऐसा हुआ कि मान लीजिए कोई जो है नहीं काम कर रहा है तो उसको, तो फिर उन लोगों ने बाद में लिखवा दिया या फिर बतवा दिया कि भैया तुम्हारा ये राइट है और ये ड्यूटी है, तो तुमको ये चीज़ें करनी है, ठीक। तो एग्जाम्पल इन्होंने दिया है यहाँ पे, उदाहरण से समझाया है कि अगर एक पार्टनर किसी इम्प्लीकेशन क्या है कि इस तरीके से मान लीजिए एक पार्टनर जो है वो सेल्स देख रहा है, ठीक, किस तरीके से जो है बिक्री विक्री की जा रही है, दो पार्टनर हैं, तो ये सेल्स देख रहा है, तो ये उसको मान लिया जाएगा कि हाँ अब ये कहीं पे लिखा नहीं है, स्पष्ट तरीके से है नहीं, लेकिन इसकी ये ड्यूटी है, ये चीज़ मान ली जाएगी। और दूसरा अगर ऑब्जेक्ट नहीं कर रहा है बी कि अच्छा ये सेल्स कर रहा है, तो इन्होंने कह दिया ठीक है हम जो है कंटेंट बनाएंगे या फिर हम मार्केटिंग या फिर प्रोडक्ट बनाएंगे या जो भी है, ठीक। तो conduct will be presume at the right of all partner in the absence of written agreement. अब रिटन एग्रीमेंट है नहीं, स्पष्ट तरीके से नहीं दे रखा है, तो इन्होंने और ये सेल्स देख रहे हैं, इनकी कोई आपत्ति नहीं बी की, ठीक, तो वो जो है मान लिया जाएगा कि ठीक है ये इसका आवश्यक निहितार्थ है कि इनका रोल ड्यूटी जो है सेल्स की है, ठीक। So it can be conducted concluded that partners all partners create a right of their own. तो मतलब हर पार्टनर जो है अपने अपने अधिकार खुद से बना भी सकता है, है ना, क्योंकि सेल्स वाला बंदा खुद से उसने चूज कर लिया कि हम ये देख रहे हैं। सेक्शन धारा जो सत्ताईस है इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट उन्नीस अठारह सौ बहत्तर का, इसमें ये कहता है कि कोई agreement in restraint of trade is wait is void, मतलब एग्रीमेंट में व्यापार के अवरोध में समझौता शून्य है, ठीक। कहीं पे मतलब व्यापार करने से अगर मना किया जा रहा है, ट्रेड करने से मना किया जा रहा है, तो वो एग्रीमेंट नहीं माना जाएगा, सिंपल साफ सीधी बात यह है, ठीक। इसमें कह रहा है कि ऑल the agreement, सारे एग्रीमेंट में जो कि रोकते हैं व्यापार करने को किसी मतलब पर्सन को, ठीक, अगर वो लॉफुल नहीं है, लॉफुल प्रोफेशन, तो वो वॉइड होगा। मतलब मान लीजिए कोई व्यक्ति है, ठीक, पार्टनरी में जो भी व्यक्ति है अगर वो लॉफुल, ठीक, कानूनी तौर पे जो है सही वाला जो है प्रोफेशन, व्यवसाय, व्यापार या फिर बिजनेस करना चाहता है तो आप उसको रोक नहीं सकते हो। अगर कोई ऐसा समझौता है तो वो शून्य हो जाएगा, नील बटा सन्नाटा हो जाएगा, ये बात है, ठीक। लेकिन यहाँ पे ये कह रहा है कि जो सेक्शन ग्यारह है पार्टनरशिप एक्ट का, ये बात हो रही थी कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की, अब जो सेक्शन ग्यारह है पार्टनरशिप एक्ट का वो ये बताता है कि partners partners can restrain each other from carrying a business other than the firm, ठीक। ये ये कह रहा है कि अगर जैसे आप आप मतलब जो कंपनी है एक्स वाई जेड, उसमें जो व्यापार है, जो भी बिजनेस है, उसमें भी जो भी आप काम कर रहे हो, ठीक, जो भी मतलब आपका व्यापार करना चाह रहे हो, ट्रेड करना चाह रहे हो, वो तो ठीक है, लेकिन इसके अलावा आप मान लीजिए कोई कंपनी आ गई वी डब्ल्यू एफ जो जो भी है, ठीक, तो आप उसमें भी करना चाह रहे हो तो यहाँ पे आपको करने से रोक सकता है पार्टनरशिप के एक्ट के सेक्शन ग्यारह के अंतर्गत, ठीक। और ये सच जो रिस्ट्रेंट होगा मस्ट कंटेन इन the, अब ये जो है ये ये भी बताएगा कि भैया आप किसी और में नहीं कर सकते हो, ये एक्स वाई जेड का जो एग्रीमेंट बनाया गया होगा कंपनी का पार्टनरशिप के एक्ट के अंतर्गत, उस डीड में, उस विलेख में ये साफ तरीके से लिखा गया होगा, ठीक है। अगर आप हमारे साथ काम करो तो हमारे साथ करो। अब राइट ऑफ the partners क्या है यहाँ पे ये समझ लेते हैं। अब देखिए, right to participate in the conduct of the business, ये धारा कौन सी है, बारह ए, ठीक। जो भी बिजनेस चल रहा है ईच पार्टनर उसको वो उसमें भागीदारी कर सकता है, ठीक, उसका जो संचालन हो रहा है बिजनेस का, ठीक, तो उसमें ये नहीं कह सकते हैं ए बी सी डी मान लीजिए पार्टनर है तो डी ये नहीं कह सकता है कि तुम ए जो हो भैया तुम ये काम नहीं कर सकते हो, या फिर तुम जो है संचालित हम किस तरीके से बिजनेस को कर रहे हैं तुम इसमें ज़्यादा बीच में जो है पकड़ पकड़ मत किया करो, तो ऐसा नहीं कह सकता है वो, ठीक। और इसमें यह कह रहा है कि पार्टनर्स राइट जो है to participate in business is curtailed in case where some of them only participate in the business affairs of the firm, ठीक। This right can be curtailed only when the partnership deed state so. मतलब यहाँ पे कह रहा है कि अगर आप ये बता दो पार्टनरशिप डीड में कि मान लीजिए फला फला कुछ काम हो रहा है, होना है, ठीक, ये काम है मान लीजिए एक्स वाई जेड, तो उस काम में जो है ए बी सी डी जो पार्टनर्स हैं उनमें से सिर्फ बी सी डी ही भाग लेंगे, ए नहीं लेंगे। ये चीज़ विलेख में या फिर डीड में लिखा हुआ है तो ही आपको रोका सकता है, अदरवाइज हर पार्टनर जो संचा जो संचालन हो रहा है व्यवसाय में उसका यह अधिकार है कि वो उसमें पार्टनर जो है पार्टिसिपेट कर सकता है, अपना जो है सहभागिता उसमें दिखा सकता है, ठीक। तो ये चीज़ हो गई, एक राइट हो गया। दूसरा राइट क्या है, right to access and inspect books and accounts, ठीक, मतलब कितना लॉस हो रहा है, कितना क्रेडिट हुआ है, कितना डेबिट हुआ है, ये सारी बातें होती हैं ना, कि किससे हमने क्या खरीदा, कितना कैपिटल एक्सपेंडिचर हुआ है, कितना ऑपरेशन एक्सपेंडिचर हुआ है, ये कई सारी चीज़ें होती हैं। तो इन सब के बारे में जो भी बुक्स मेंटेन की जा रही है, जो भी लेजर बन रहा है, जो भी जनरल बन रहा है, ठीक, उन सबको जो है देखने का अधिकार है सारे ही जो है पार्टनर्स का, चाहे वो एक्टिव हो चाहे डॉर्मेंट हो, ठीक है। यानी कि या या तो वो निष्क्रिय हो या निष्क्रिय निष्क्रिय हो या फिर सक्रिय हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, सभी लोग देखेंगे। किस सेक्शन में दे रखा है, सेक्शन बारह में, ठीक। अब देखो यहाँ पे दे रखा है ईच पार्टनर, प्रत्येक भागीदार has a right to access and inspect the books of the firm. और इन केस अगर मान लीजिए किसी एक पार्टनर की जो है डेथ भी हो जाती है, तो उसका जो भी लीगल हेयर होगा, जिस जिसको भी उसने बताया होगा, एग्रीमेंट में लिखा होगा कि फला फला हमारा बेटा या जो भी है बेटी जो भी होगा, वो देख सकते हैं, इंस्पेक्ट कर सकते हैं, तो वो करेंगे, कर उनको अधिकार है मतलब ये चीज़, ठीक। साथ ही साथ यहाँ पे लिखा हुआ है राइट टू बी इंडेमनीफाइड। यहाँ पे मतलब ये है कि क्षतिपूर्ति का भी अधिकार होता है। मान लीजिए ए बी सी डी जो हमारे <laughs> पार्टनर्स होते हैं हमेशा ही एग्जाम्पल में, इनमें से मान लीजिए ए ये कह रहा है कि भैया तुमने बी या फिर सी और डी लोग तुम तीनों ने मिलके कुछ एक अर्जेंसी में बहुत ज़्यादा जल्दीबाजी में कोई डिसीजन लिया, और उस डिसीजन को हालांकि लेते समय जो है विवेक उस पर लिया आपने, मतलब ऐसा नहीं कि बिल्कुल बिना किसी लॉजिक के ले लिया डिसीजन, तो उस डिसीजन से मान लीजिए कोई जो भी हमारे जो नुकसान हुआ बिजनेस के, ये आपने डिसीजन लिया अर्जेंसी में और उसमें नुकसान हो गया कोई, तो आपको ए मतलब ये कह रहा है कि मुझे आप जो है क्षतिपूर्ति करिए, उसका नुकसान की भरपाई करिए, ठीक। तो ये कह सकता है, लेकिन ये तभी होगा जब अर्जेंसी पे लिया गया हो। नॉर्मली अगर मान लीजिए कोई डिसीजन ऐसा लिया गया है जिसमें ए भी ए की भी कंसेंट थी, तो उसमें थोड़ी ना ये कह सकता है कि यार हम हमको तुम अब इसके भरपाई करो, लॉस हो गया हमारा, ठीक। तो ये भी अधिकार है वैसे, लेकिन किस का केस में नहीं होगा अधिकार, ये समझ लीजिए बस बात, ठीक। अपनी राय व्यक्त करने का अधिकार, तो अब तो ये तो भारतीय संविधान में जो है आर्टिकल नाइनटीन में ही दे रखा है, तो ये पार्टनरशिप एक्ट में तो होना वैसे भी लाजमी है, ठीक। धारा धारा जो बारह सी है, ठीक, उसमें कहा गया right to express his opinion, ठीक, अपना जो भी पार्टनर है वो अपना ओपिनियन दे सकता है कि किस तरीके से बिजनेस जो है चलेगा, ठीक। डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में भी वो अपनी बात रख सकता है, ठीक है। अगला राइट जो है अधिकार क्या है कि right to get interested on capital, get interest होगा यहाँ पे, ऑन कैपिटल और एडवांसेस। जो भी मान लीजिए जैसे मैंने आपको बताया था ना कि एक लाख रुपये मान लीजिए चार लोगों ने मिलके जमा किया, ठीक, तो अब उसमें पच्चीस हज़ार रुपये सबने जमा किए थे चार लोगों ने, पच्चीस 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 पच्चीस, ठीक, तो उसमें पच्चीस पच्चीस जो जमा हुए, तो उसमें क्या है कि आपका ये अगर विलेख में लिख रखा है, डीड में लिखा हुआ है कि इस पे इंटरेस्ट यानी कि ब्याज मिलेगा तो मिलेगा, नहीं तो कुछ नहीं मिलेगा, सीधी सी बात है।
ठीक, जनरली यहाँ पे क्या होता है, पार्टनर्स और not partners को ब्याज नहीं मिलता है ले जब वो इन्वेस्ट करते हैं, ठीक, लेकिन वो अगर एग्री कर जाएं कि भैया सबको इंटरेस्ट मिलेगा, पच्चीस पच्चीस हज़ार रुपये चारों ने दिए, चारों को कह दिया गया कि हाँ भैया मान लो छः परसेंट के हिसाब से आप लोग को ब्याज मिलेगा, तो फिर ब्याज दिया जाएगा, ठीक। और they are also entitled to six percent of interest on the advances made, जो भी एडवांस उन्होंने दे रखा है उसके लिए भी होगा। मान लीजिए कोई चीज़ होनी है लेकिन उसके लिए पैसा अभी जमा कर दिया तो उसको तब तक के लिए जो है कुछ ना कुछ ब्याज मिलेगा, ठीक। बिजनेस जो भी कंपनी करेगी, जो भी फर्म करेगी, उस बिजनेस से जो है पैसा पहले ब्याज देने के बाद फिर आगे जो है उसको प्रॉफिट देखा जाएगा, ये वाली बात है, ठीक। Right to share profit and loss. अब देखो यही वाला जो क्वेश्चन पिछली बार दो हज़ार सत्रह में पूछा गया था, इसीलिए पूरा मैं पार्टनरशिप एक्ट करा रहा हूँ। किसी ने भी, बाकी लोग जो करा रहे हैं किसी ने भी ये चीज़ नहीं कराई है, और लेकिन अब कराने लगेंगे जब मैं वीडियो बना दूंगा इसके बाद देखिएगा, ठीक। तो देखिए यहाँ पे क्या है कि the partner share the profit and loss equally, ठीक। अगर कोई भी डीड नहीं है, विलेख नहीं है, तो जो भी प्रॉफिट होगा वो बराबर से बटेगा, ठीक। अगर लेकिन पार्टनरशिप डीड है और उन्होंने उसमें कुछ बता रखा है कि भैया फला फला रेशियो से फला फला जो है अनुपात के हिसाब से जो है सब में प्रॉफिट बांटा जाएगा या फिर नुकसान बांटा जाएगा, तो फिर जैसा विलेख में जैसा कि डीड में लिखा हुआ उसी हिसाब से काम किया जाएगा, ठीक। तो ये छोटा सा एक वीडियो था, ये पार्ट नंबर पच्चीस था हमारा, ठीक। ज़्यादा वीडियो नहीं इसमें बचे हैं, लेकिन काफ़ी जो है इसमें डिटेल में चीज़ें बताई जा रही हैं, ताकि एक बार एग्ज़ाम से पहले जो है कम से कम तीन चार बार तो आप कर ही लोगे। पहली बार जैसे वीडियो देखो तो वन एक्स पे देख लो, फिर उसका one point two five x पे देख लो, फिर तीसरी बार देखो तो वन पॉइंट फाइव एक्स पे देख लो, चौथी बार देखो तो one point five seven five x पे देख लो। लेकिन ये इतना डिटेल में है कि आप अगर इसको पूरा देख लोगे चार बार और आराम से देख लोगे, कोई बहुत ज़्यादा वो नहीं है। ईयरफोन लगाओ, कमरे की लाइट बंद करो, लैपटॉप या मोबाइल में देखते चले जाओ, सुनते चले जाओ आराम से बैठ के, आंख बंद करके या जैसे भी, सब कुछ समझ में आ जाएगा। तो ये यहाँ पे हमारा पच्चीसवां वाला पार्ट खत्म होता है। पार्ट छब्बीस में हम लोग क्या पढ़ेंगे, रिलेशंस क्या होते हैं पार्टनर्स के टू the third parties, ठीक। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है।